ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति आज 18 आगस्त 2024 बाबा के महावाक्य शिव जैन्ती व्रत लेने और सर्व समर्पन होने का यादकार है आज त्रमूर्ती रचता शिव बाप अपने पूज साली ग्रामों से मिलने आये हैं मिलना भी है तो आज मनाना भी है आप सभी विश्व के चारों ओर से बाप दादा की जैन्ती बड़े उमंग उत्सा से मनाने के लिए पहुँचे हो बच्चे कहते हैं बाप की जैन्ती मनाने आये है और बाप कहते हैं बच्चों की जैन्ती मनाने आये हैं आप सब भी अपनी जैन्ती अलोकिक बर्थडे मनाने के लिए आये हैं। सारे कल्प में ऐसा न्यारा और प्यारा बर्थडे कभी होता नहीं है। सारे कल्प में देखा है ऐसा बर्थडे मनाया है जो बाप का भी हो और साथ में बच्चों का भी हो। क्योंकि विश्व परिवर्तन के कार में शिव बाप ब्रह्मा दादा के साथ साथ ब्रामण भी जरूर चाहिए, ब्रामणों के बिना यग्य सफल नहीं होता, इसलिए बाप और बच्चों का इखटा जन्म दिन है, अर्थाद जैनती है, तो बच्चे दिल ही दिल में बाप को मुबारक दे रहे हैं, और बाप हर ब्रामण बच्चे को अलोकिक चन्म की अरब खरब से भी ज़्यादा दिल की दुआओं के साथ मुबारक दे रहे हैं, तो मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो, सभी ने हाथ हिलाया बहुत अच्छा एक हाथ की ताली अच्छी लगती है दो हाथ की नहीं बहुत खुशी है न तो हाथ रुकते नहीं हैं चल पड़ते हैं दुनिया में भक्त लोग भी शिव जैंती बड़े धूमदाम से मनाते हैं लेकिन वैं मनाते हैं एक दिन का जागरण वा एक दिन का व्रत आप बच्चों ने अज्ञान नीन से जागरण का संकल एक दिन के लिए नहीं किया है जागरण वैं भी करते लेकिन आपने एक संगम युक्का हीरे तुल्य जन्म जागरण किया है और कर रहे हैं जाग गए है न अभी फिर सोएंगे तो नहीं न या थोड़ा थोड़ा सा सो जाएंगे अच्छा सोए नहीं तो थोड़ा जुटका खा लेंगे ये जागरण ऐसा जागरण है जो सोयम तो जाग जाते हैं लेकिन औरों को भी जगाते हैं, ज्यान की जीवन में जागरण माना अंधकार से रोशनी में आना, ये अलोकिक जागरण सभी को अच्छा लगता है न, जब से जन्म लिया, जैन्ती मनाई तब से क्या-क्या व्रत लिया, याद है न, बच्चे कहते हैं याद तो क्या हमारी तो नैचुरल जीवन ही व्रत की हो गई है, पवित्र आहार, पवित्र व्यभार और पवित्र विचार ये जीवन बन गई, एक मास के लिए, दो मास के लिए नहीं, जीवन ही व्रत धारन करने वाली बन गई, नैचुरल बन पड़ती है बन गई है ना सिर्फ कांध हिलाओ बस बन गई अब पवित्रता नेचर से स्थमाप्त हो गई और पवित्रता जीवन में समा गई ऐसी हीरे तुल्य शिव जैन्ती वा सालिग्राम जैन्ती मना ली चारों ओर के देश विदेश के बच्चे भी साथ साथ मना रहे है बाप दादा देख रहे हैं कि चारों ओर बाप साथ और आपके साथ वह भी कितने खुश हो रहे हैं आज के दिन विशेश भक्त लोग आपका यादगार बली भी चड़ाते हैं आप सब मनवचन कर्म से पाप के आगे समरपड होते हो उसी का यादगार भक्ट लोग अपने को बली नहीं चलाते बकरे को बली चला देते हैं और कोई नहीं मिला बकरा ही क्यों मिला इसका भी रहेसे आप जानते हो क्योंकि सबसे बड़ेते बड़ा दे अविमान का कारण है मैपन ये मैपन जब अरपड कर लेते हैं तब ही ब्रामण बनते हो तो बकरा भी क्या करता है मै मै तो ये दे अविमान के मैपन की निशानी है और दे अविमान का मैपन बहुत सूच्म भी है और भिन भिन प्रकार का भी है सबसे पहला मैपन है मैं शरीर हूँ फलाना हूँ फिर आगे चलो तो संबंद में फसने का भी भिन भिन मैपन है और आगे चलो तो भिन भिन पोजिशन का भी मैपन है उससे भी सूच्म अपनी विशेस्ता का मैपन उपर से नीचे ले आता है विशेस्ता हर एक में है ऐसी कोई भी मनुष्य आत्मा नहीं है जिसमें चाहे इस थूल, चाहे सूच्म कोई भी विशेस्ता नहो ये नहीं ग्यानी जीवन में भी हर ब्रामण के अंदर कम से कम एक विशेस्ता अवश्य है लेकिन ग्यानी जीवन में विशेस्ता परमात्म देन है परमात्मा की सौगात है जब परमात्मा की देन को दे अविमान वश मैपन में लाते हैं मैं ऐसा हूँ, यह रोयल अभिमान बड़े ते बड़ा मैपन है तो समरपन तो हुए ही है लेकिन आगे क्या देखना है तीचर सभी अपने को क्या कहती है समरपन है ना, तीचर सभी समरपन है अच्छा प्रवर्ती में रहने वाले समरपन है हाँ या ना पांडव समर्पण है बहुत अच्छा मुबारक हो आगे क्या करना है समर्पण तो हो गए बहुत अच्छा अभी आगे ये चेक करना है बताएं क्या आप कहेंगे समर्पण तो है ना फिर क्या करना है तो एक है समरपण और आगे है सर्व समरपण सर्व में विशेस अंडरलाइन है अपने मन बुद्धी संसकार सहित समरपण क्योंकि जितना आगे बढ़ते हो पुरुसार्थ में तीवर गती से कदम उठाते हो और उठा भी रहे हो लेकिन वर्तमान वायू मंडल प्रमाण ब्रामर जीवन में भी मन और बुद्धी के उपर व्यर्थ का प्रभाव बुरा नहीं बुरा खत्म हुआ लेकिन व्यर्थ और निगेटिव का प्रभाव ज्यादा है इसलिए यथार्थ और सत्य निर्णय करने की महसूस्ता शक्ती कम हो जाती है समझ से महसूस्ता होती है हाँ यह रौंग है यह ठीक नहीं है लेकिन एक है विवेक से महसूस्ता दूसरा है दिल से महसूस्ता अगर दिल से कोई भी बात को महसूस कर लिया तो दुनिया बदल जाए लेकिन सोयम नहीं बदलेगा और संसकार पुराने 63 जन्मों के होने के कारण नेचुरल हो गए हैं जिसको दूसरे शब्दों में कहते हो ये गलती नहीं है लेकिन मेरी नेचर है तो पुराने संसकार कुछ मिठते हैं कुछ दब जाते हैं फिर निकल आते हैं लेकिन सर्व समर्पन का अर्थ है मन का भाव और भावना हर आत्मा के प्रती परिवर्तन हो जाए जिसको बाब दादा कहते हैं कैसी भी आत्मा हो भिन भिन तो होगी ही कल्प व्रक्ष है वेराइटी नहीं हो तो शोभा नहीं लेकिन हर आत्मा के प्रती शुब भावना और शुब कामना अशुब भावना को भी परिवर्तन कर शुब भावना रखना वा शुब भावना देना हर आत्मा के प्रती शुब कामना ये अवश्य बदलेंगे ऐसा नहीं कि ये तो बदलना ही नहीं है उसके प्रती जज़ बनके जजमेंट नहीं दो ये बदलना ही नहीं है जब चैलेंज की है कि प्रकर्ती को भी परिवर्थन कर सतो गुणी बनाना ही है बनेगी नहीं बनेगी क्वेस्चन नहीं बनाना ही है ही शब्द को अंडरलाइन किया है तो क्या प्रकर्ती बदल सकती है आत्मा नहीं बदल सकती आत्मा तो प्रकर्ती का पुरुष है तो प्रकर्ती बदले पुरुष नहीं बदले क्यों तो वर्दमान समय ये मन बुद्धी संसकार स्वय के परिवर्तन और सर्व के परिवर्तन यही सेवा है सभी पूछते हैं इस वर्ष में क्या करना है तो डबल सेवा करनी है एक तो सुय को सर्व समरपण और इतना सुय को समरपण करो, जो आपका वायू मंडल, आपका वाइब्रेशन, आपका संग, आपका दिल का सहयोग, आपके दिल की दुआयें, औरों को भी सहज परिवर्थन करने में सहयोग दें. इतना सुवपरिवर्तन करना है सर्व समर्पित करना है एक ये सेवा और दूसरी है लोक सेवा रिजल्ट में देखा है कि चारों और देश में विदेश में, काव में सभी ब्रामर बच्चों ने अब तक जो सेवा की है बाप के मुहबबत से की है उसकी तो बाप दादा बहुत-बहुत-बहुत मुबारक देते हैं आगे क्या करना है बाप दादा ने देखा जो ब्रामर बने है ब्रामरों की भी व्रद्धी है और भी तीवर गती की व्रद्धी होनी है लेकिन साथ में जो लोक प्रिये सेवा की है भिन भिन प्रोजेक्ट द्वारा सेवा हो रही है वह बहुत अच्छी है अभी भिन भिन इस्थानों पर सहयोगी आत्माएं अच्छी निमित बनी है सहयोगी तो बहुत अच्छे हैं एक कदम सहयोग का है एक पाव तो बढ़ाया है लेकिन दूसरा पाव है सहज योगी, कर्म योगी कर्म योगी या सहज योगी भी कुछ-कुछ बन गए हैं ये भी स्टेज दूसरी है अभी ऐसी आत्माएं प्रैक्टिकल स्वरूप से स्टेज पर पाट बजाएं माइक स्टेज पर होता है न तो माइक बन सेवा की स्टेज पर प्रतियक्ष स्वरूप में भी आएंगे जरू आप माइट हो वह माइक जैसे ब्रह्मा बाप अव्यक्त रूप में माइट है और आप बच्चों को माइक बनाया ऐसे आप माइट बनो और ऐसे माइक तैयार करो हैं बहुत अच्छे अच्छे उम्मीदवार फास्ट जाने वाले हैं सिर्फ अब और ऐसी आत्माओं के कनेक्शन को बढ़ाने की आविशक्ता है वे चाते हैं क्या करें कैसे करें उन्हों को माइट बन विदी ऐसी सुनाओ जो लौकिक अक्यूपेशन और अलौकिक सेवा दोनों का बैलेंस रखते हुए लास्ट सो फास्ट पास्ट सो फस्ट के लाइन में आ जाएं ऐसे हैं प्रत्यक्ष होने हैं सिर्फ कनेक्शन और कर करेंट दो रोहानियत की करेंट वाइबरेशन वायुमंडल की करेंट और विधी जो निमित बने की बैलेंस रखने वाली जीवन बहुत अच्छी और सहज है ठीक है ना क्या करना है वस सुन लिया ना छोटा छोटा गुलदस्ता तो तैयार करो चलो बड़ा गुलदस्ता न और हर एक तरफ बाब दादा की नजरों में है सुना पांडफ सुना बहुत अच्छा डबल फॉरिनर्स जंप नहीं लेकिन उड़ रहे हैं तो पहला गुलदस्ता विदेश लाएगा या भारत लाएगा कौन लाएगा कि दोनों साथ में लाएंगे एक तरफ से फॉरिन का एक तरफ भारत का दोनों गुलदस्ते स्टेच पर आएंगे जैसे ये सेरिमनी मनाते हैं तो वे भी सेरिमनी मनाएंगे दोनों गुलदस्तों की तरफ दोनों गुलदस्तों की भारत की भी विदेश की भी ठीक है विदेश वाले क्या समझते हैं ठीक है तो दूसरी सीजन मे लाएंगे, लाना है, भारत वाले लाएंगे, लोकिक और अलोकिक अक्यूपेशन के बैलन्स वाले, आप जैसे सिर्फ ब्रामर जीवन वाले नहीं, लोकिक भी अलोकिक भी, उन्हों का प्रभाव ज्यादा होगा, आप लोगों से तो द्रश्टी लेने आएंगे, अच्छा क्या सोच रही है, जैन्ती, नाम सोच रही है क्या, ये निर्मला, मोहनी, नाम सोच रहे हैं, यहाँ पांडव देखो, भारत के पांडव कोई कम है, सुभान अल्ला है, ये देखो, कुछ-कुछ तो बैठे भी हैं, ये ब्राइन सामने बैठा है न, आस्ट्रेलिया क ब्राइन भाई से गुलदस्ता तैयार करना है न, बहुत अच्छे-च्छे, क्या नाम देते हो, NCO, अच्छा, फॉरेन के NCO वाले हाथ उठाओ, NCO बनना सहज नहीं है, कमाल करना पड़ेगा, कर सकते हैं, क्योंकि बड़ी बात नहीं है, क्योंकि धरनी तैयार है, बीज भ अच्छा, तीचर्स भी बहुत आई है, तीचर्स को भी मुबारक है, आपने ही तो सेवा की है न, तो सेवा की मुबारक अच्छा गुजरात का क्या हाल है? गुजरात में बहुत बड़ा भूखम पाया है हलचल गुजरात से शुरू हुई है ज्यादा हलचल गुजरात और विदेश में भी थोड़ा थोड़ा शुरू है डरते तो नहीं हो न? धर्नी तो हिलती है लेकिन दिल तो नहीं हिलती है न जहां धरनी हिली है नुकसान हुआ है वहां से जो आये हैं वह उठो एहमदाबाद वाले भी उठो अच्छा दिल हिली की धरनी हिली क्या हुआ दिल में थोड़ा ऐसा ऐसा हुआ नहीं हुआ बहादुर है बाब दादा ने देखा कि बच्चों ने अपने हिम्मत और बाब की छत्र चाया से अच्छा अपना रिकॉर्ड रखा कोई फेल नहीं हुआ सब पास हो गए कोई थोड़ा कोई ज्यादा नंबर वार तो सब होता ही है हर जगा लेकिन पास है मुबारक है सबसे ज़्यादा नाजो किस थान से कौन आये है एक भुज की और एक भचाओ की बहन आई है अच्छा भुज में आप तो हजार भुजाओं वालों के साथ थे अच्छा पेपर में पास बहुत अच्छा किया आगे भी हिलना नहीं अभी तो होता रहेगा घबराना नहीं रोज होता है होने दो देखो परिवर्तन तो होना है न तो प्रकर्ती भी अपना काम तो करेगी न जब मनुष्य आत्माओं ने प्रकर्ती को तमो गुणी बना दिया तो वह अपना काम तो करेगी न लेकिन हर खेल ड्रामा के खेल में ये भी खेल है खेल को देखते हुए अपनी अवस्था नीचे उपर नहीं करना मास्टर सर्व शक्तिवान आत्माओं की स्व़ इस्तिती पर परिस्तिती प्रभाव नहीं डाले और ही आत्माओं को मांसिक परिशानियों से छुडाने के निमित बनो क्योंकि मन की परिशानी आप मेडिटेशन से ही मिटा सकते हो डॉक्टर्स अपना काम करेंगे, साइंस वाले अपना काम करेंगे गवर्मेंट अपना काम करेगी, आपका काम है मन के परिशानी, टैंशन को मिटाना टैंशन फिरी जीवन का दान देना, सहयोग देना जैसे वर्तमान समय देश विदेश वाले सहयोगी बंद सहयोग दे रहे हैं न ये बहुत अच्छा कर रहे हैं, इससे सिद्ध होता है कि चाहे विदेश हो चाहे कोई भी हो लेकिन भारत देश से प्यार है, हर एक अपना अपना कारेतों कर रहे हैं आप अपना कर रहे हैं जैसे आग लगती है तो आग बुजाने वाले डरते नहीं है बुजाते हैं तो आप सब भी मन के परिशानी की आग बुजाने वाले हो अच्छा तो गुजरात मजबूत है ना हजार बुजाओं की छत्रचाया में हो कहां भी आए अभी तो गुजरात को देखकर अनुभवी हो गए हो ना कहां भी आए देखो प्रकर्ती को कोई मना नहीं कर सकता है गुजरात में आओ आबू में नहीं आओ बॉम्बे में नहीं आओ नहीं वस्वतंत्र है लेकिन सभी को अपने स्वयस्थिती को अचल अडोल और अपने बुद्धी को मन के लाइन को क्लियर रखना है लाइन क्लियर होगी तो टचिंग होगी बाप दादा ने पहले भी कहा था उन्हों की वाइरलेस है आपकी वाइसलेस बुद्धी है क्या करना है, क्या होना है, ये निर्णय इसपस्ट और शीग्र होगा ऐसे नहीं सोचते रहो, बाहर निकलें, अंदर बैठें, दरवाजे पर बैठें, छट पर बैठें नहीं, आपके पाव वहां ही चलेंगे जहां सेफटी होगी और अगर बहुत घबरा जाओ, घबराना तो नहीं चाहिए, लेकिन बहुत घबरा जाओ, बहुत डर लगे तो मदबन एशलम घर आपका है डरना नहीं, अभी तो कुछ नहीं है, अभी तो सब कुछ होना है डरना नहीं, खेल है, परिवर्तन होना है न, विनाश नहीं, परिवर्तन होना है सब में वेराग ये व्रत्ती उत्पन होनी है रहम दिल बन सर्व शक्तियों द्वारा सकाश दे रहम करो, समझा अच्छा अभी एक सेकंड में मन और बुद्धी को एकागर कर सकते हो स्टॉप बस स्टॉप हो जाए अभी एक सेकंड के लिए मन और बुद्धी को एकदम एकागर बिंदू बिंदू में समा जाओ अच्छा बाप दादा ने ड्रिल कराई चारों ओर के सर्व स्त्रेष्ट ब्रामन आत्माओं को, चारों ओर के सदा द्रण संकल्प वा व्रत रखने वाले अचल आत्माओं को, चारों ओर के सर्व हिम्मत हुला से सुव सेवा और लोक कल्यान की सेवा करने वाले महान सेवाधारी आत्माओं को आज के शिव जैन्ती की, हीरे तुल्य जैन्ती की, न्यारी और प्यारी जैन्ती की मुबारक हो और दुआओं के साथ याद प्यार और नमस्ते वर्दान, बाप के सने को दिल में धारण कर सर्व आकर्षणों से मुक्त रहने वाले सच्चे सनेही भव बाप के सने को दिल में धारण कर सर्वाकर्षणों से मुक्त रहने वाले सच्चे सनेही भव बाप सभी बच्चों को एक जैसा सने देते हैं लेकिन बच्चे अपनी शक्ती अनुसार सने को धारण करते हैं जो अमरतवेले के आदी समय पर बाप के सने को धारण कर लेते हैं तो दिल में परमात्म सनेहे समाया होने के कारण और कोई सनेह उन्हें आकरशित नहीं करता अगर दिल में पूरा सनेह धारण नहीं करते तो दिल में जगा होने के कारण माया भिन भिन रूप से अनेक सनेह में आकरशित कर लेती है इसलिए सच्चे सनेही बन परमात्म प्यार से भरपूर रहो स्लोगन देह की पुरानी दुनिया और संबंदों से उपर उड़ने वाले ही इंद्रप्रस्त निवासी हैं अच्छा, ओम शान्ती, ओम शान्ती, ओम शान्ती